हैं है अबने आज मैं आपको ऐसी साढियों दिखाने जा रही हूं इनको आप पार्टी में कभी भी पहन के जा कभी बहुती हैं चाहे कोई भी मॉसम हो और किसे पैटन की इस आड़ियों का फैशन चल रहा हो अब प्रफ़ी भी आउट्डेटेट नहीं होती हमेशा एवर ग्रीन होती है इनको आप अपने कपड़ों में जरूर रखिए अपनी कबड में जरूर रखिए इनको जगह दीजिए चार पांस साड़ी आपके पास ऐसी होनी जरूर चाहिए जिसमें से पहली मैं आपको दिखा रह यह जब आप पहनेंगे तो आपको एक रॉयल लुक देगे और यह देखिए इसका यह पल्ला है जिसके यह मोटिव दो कलर के शेडड है और बहुत ही प्यारी लग रही है इस पे आप एक बात ध्यान रखना कि इस पे ब्लाउस जो आप बनवाओंगे वह सिंपल ही रखना कोशिस करना कि उसमें कोई भी एक्स्ट्रा मतलब डिजाइन ना बनवाओं क्योंकि डिजाइन आज हैं कल नहीं है आते जाते रहते हैं सिंपल ब्लाउस बनवाओंगे तो आप इसको हमेशा पहन पाओगे बस खाली उसके अंदर आप ऐसा रखना कि उसको एक डेड़ किसी भी नाइट फंक्शन में यह ऐसा शेड़ है कि इसको आप किसी भी उस पर पहन सकते हो तो एक ऐसी साड़ी आपके वाडरों में होनी जरूर चाहिए मस्ट है दैन दूसरी साड़ी हम आपको दिखाते हैं यह है धानी ग्रीन कलर की और यह बिल्कुल प्लेन साड़ी है इसका कलर आप देख सकते हो कि यह ग्रीन एंड महरून के कॉंबिनेशन में है इसको पतला सा बार्डर बना हुआ है जो इसकी ब्यूटी को और बढ़ा रहा है और बीच बीच में छोटे-छोटे से छोटे-छोटे महरून कलर के मोटिप बने हुए है यह प्योर काजी वरम तो यह आपको बहुत ही रिच लुब देगी इसको भी आप डे में नाइट में किसी शादी बया में किसी फॉंक्षन में किसी मूंडन पार्टी में बड़े पार्टी में कहीं मी पहना का सकते हो तो एक इस टाइप की साड़ी आपके वर्डों में जरूर होनी चाहिए यह ये बहुत सुन्दा साड़ी है तेन आपको इखाते हैं यह पीकॉथ ग्रीन या रामा घ्रीन हार का यह साड़ी जे आप Question में पैन सकते हो। इस पीकॉथ ग्रीन कलर है जिसकी가지고 ऑने उसके बहुत खरीन ममटिफ बने वे बाता है सपंटी अच्छा लूप कैसं क्योंकि पूरी भरी हुई साडिया मोटिफ इसको आप इकाम सबस्कंगतukan सबस्क्राइब होगे उस लुक में भी आपको बहुत अच्छा दिखाएगी इस पर कोई बहुत ज्यादा एक्सेसराइज करने कि आपको जुरोत नहीं है क्योंकि साडी पर ही इतना काम हो रखा है और यह कलर भी आज में हैं इसको भी आज सलاخ में पर्टी में यह कह एक हुए यह क्तर भी परिंड में साड़ी इसका यह चक्रम करते हैं इसको भ्याइब नाईट पार्टी पहन لكن ją सब्सारे में और इस तरह 25 evolve परडरों में मस्ट है वोनी ही चाहिए कि जिसको आप किसी अच्छे बड़े फंक्षनेंट पहन के जा सको यह हां जरूर है कि थोड़ी सी यह भारी है इसको carry करना थोड़ा सा difficult हो सकता है तो इसको आप चाहे तो खुले पल्ले की पहनो चाहे तो इसको plate बना के आप पल्ला डालो ये भी आपको बहुत अच्छा दिखाएगी और ये इसका yellowish gold touch में जो है इसका पल्ला है जो इसको एक बहुत अच्छी beauty देता है इसको भी आप gold jewelry के साथ एक्सेसराइज करो same color की jewelry पहनने से अच्छा ये साड़ी जब हिनायन्स होगी जब या तो इसको आप red color की jewelry पहनो या फिर gold color की पहनो मेरी मानों तो आप इसको gold पहनो gold में ये बहुत ही अच्छी लगेगी साड़ी इस पर आप बड़े-बड़े कान में gold color के डाल सकते हो gold jewelry पहन सकते हो चूडिया भी चाहो तो आप gold पहन सकते हो नहीं तो आप same matching की gold and royal blue लबा के पहन सकते हो अगेन एक बार आपको बोलूगी कि इसके blouse आप हमेशा simple ही रखिए बहुत ज़्यादा जो trend में fashion वाले blouse चल रहे हैं उनको इन पर मत पहनिए simple blouse इलाएंगे कभी इनका fashion आउट नहीं होता इनको कभी भी आप पहन सकोगे और अगर आपको यह हमारी साड़ी की यह वीडियो पसंद आती है और आपको और भी सारियाँ देखना है audio की सारियाँ देखना है जिनको हम पाट्यी में पहन के जा सकते यह कैज्वार में पहन के जा सकते तो आप हमको बताईएगा तो हम next video में आपको वह भी बताएंगे थैन्कियू पेलज में अगूज साह KISB झाल झाल झाल